Good evening all students. चलिए तो मैं अपनी सात और आठ जनवरी को जो सीईटी की एग्ज़ाम होने वाली है उसके लिए कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेके आई हूँ। और ये क्वेश्चन सीईटी की एग्ज़ाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाले हैं, तो इनको आप ज़रूर पढ़ें और जिस किसी को भी सीईटी की एग्ज़ाम देनी है उनको शेयर करें और आप भी खुद भी तैयारी करें। चलिए बिना कोई देरी के मैं आप क्वेश्चनों की तरफ बढ़ती हूँ। क्वेश्चन है हमारे, फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें, फर्स्ट क्वेश्चन होगा सवाना घास मैदान कहाँ है? ओके, ऑप्शन दे देती हूँ मैं। फर्स्ट ऑप्शन अफ्रीका में, बी ऑप्शन है उत्तरी अमेरिका में, सी ऑप्शन है यूरोप में, डी ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया में। जिस किसी को भी इसका आंसर आता हो वो कमेंट बॉक्स में बताएं। चलिए जल्दी बताइए, जल्दी जल्दी बताइए कमेंट बॉक्स में किस किस का आता है। ओके बच्चों, चलिए मैं बता देती हूँ आपको इसका आंसर। इसका आंसर होगा ए, अफ्रीका में। ओके बच्चों, समझ में आ गया? इसका आंसर है ए, अफ्रीका में। चलिए अब क्वेश्चन, दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो दूसरा क्वेश्चन है अपना, संविधान के किस संशोधन से राजनीति के निदेशक सिद्धांतों को मौलिक अधिकारों पर प्रमुखता की स्थिति मिली? तो ऑप्शन अपना ए ऑप्शन है चौबीसवां संशोधन, बी ऑप्शन है तीसवां संशोधन और सी ऑप्शन है बयालीसवां संशोधन और डी ऑप्शन है चौवालीसवां संशोधन। किसको आता है इसका आंसर? जल्दी जल्दी बताइए फटाफट। ओके, मैं आपको इसका आंसर बता देती हूँ। इसका आंसर होगा सी, बयालीसवां संशोधन। ओके बच्चों, क्या होगा इसका आंसर? सी, बयालीसवां संशोधन। चलिए अपने तीसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ओके, तीसरा क्वेश्चन अपना, सिंधु घाटी सभ्यता के शहरों की सड़कें थी। फर्स्ट ऑप्शन है इसमें चौड़ी और सीधी, सेकंड ऑप्शन है इसमें तंग और मिली, और सी ऑप्शन है इसमें फिसलन वाली, और डी ऑप्शन है तंग और टेढ़ी। ओके बच्चों, किसको आता है इसका आंसर? कमेंट बॉक्स में जिस किसी को आंसर आता है वो कमेंट बॉक्स में बताएं। चलिए मैं आपको इसका आंसर बता देती हूँ। इसका आंसर सिंधु घाटी सभ्यता की सड़कों, सड़कें हाँ कैसी थी? ए, सीधी और चौड़ी, मतलब चौड़ी और सीधी। ऑप्शन में क्या है? चौड़ी और सीधी। चलिए ठीक है, चौथे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं आप। चौथा क्वेश्चन अपना, हरित गृह प्रभाव के लिए सर्वाधिक योगदान होता है। ऑप्शन है ए ऑप्शन है कार्बन डाइऑक्साइड का, बी ऑप्शन है जलवाष्प का, सी ऑप्शन है मैथेन का और डी ऑप्शन है नाइट्रस ऑक्साइड का। ओके बच्चों, किसको आता है इसका आंसर? जल्दी जल्दी बताएं, जल्दी जल्दी। ओके, मैं आपको इसका आंसर बता देती हूँ अब। हरित गृह प्रभाव मतलब ग्रीन हाउस इफेक्ट, इसका आंसर है इसका आंसर क्या होगा? बताओ बताओ, जल्दी बताओ। इसका आंसर होगा, मैं आपको बता देती हूँ, ए, कार्बन डाइऑक्साइड। क्या आंसर होगा इसका? Carbon dioxide. Okay, चलते हैं हम अपने पांचवें क्वेश्चन की तरफ। तो अपना पांचवा क्वेश्चन है, बांग्लादेश अपना राष्ट्रीय शोक दिवस कब मनाता है? ऑप्शन है इसमें, ए ऑप्शन है पंद्रह अगस्त, बी ऑप्शन है तीस जनवरी, सी ऑप्शन है छब्बीस जनवरी और डी ऑप्शन है चौदह अगस्त। बताइए, जल्दी बताइए क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। ओके, चलिए मैं आपको इसका आंसर बता देती हूँ। बांग्लादेश अपना शोक, राष्ट्रीय शोक कब मनाता है? ए, पंद्रह अगस्त को। ओके बच्चों, अब छठे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं अपन। छठा क्वेश्चन है अपना, भारतीय एथलीट मयूख रानी का संबंध किस इवेंट से है? ऑप्शन होंगे इसके, A option long jump, B option running और सी ऑप्शन हैवी वेट और डी ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन मैं दोबारा रिपीट कर देती हूँ आपको। ए ऑप्शन है लॉन्ग जंप, बी ऑप्शन है रनिंग, सी ऑप्शन है हैवी वेट और डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। चलिए इसका आंसर होगा ए। क्या आंसर होगा इसका? ए। किससे संबंधित है? लॉन्ग जंप से। ओके, अब अपने सातवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सातवां क्वेश्चन अपना, बैंकों को अपने रोकड़ शेष और कुल परिसंपत्ति के मध्य एक निश्चित अनुपात रखना पड़ता है, जिसे क्या कहते हैं हम? क्या कहते हैं? इसका ऑप्शन होगा एस वी आर और इसका बी ऑप्शन होगा एस एल आर और सी ऑप्शन होगा सी बी आर और डी ऑप्शन होगा सी एल आर। जल्दी जल्दी बताइए कमेंट बॉक्स में, इसका क्वेश्चन का आंसर तो आपको आना चाहिए। चलिए चलिए जल्दी बताइए। ओके, किसको आता है इसका आंसर, जल्दी बताएंगे। चलिए मैं आपको आंसर बता देती हूँ इसका। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा बी। क्या होगा? B S L R. Okay बच्चों, चलिए अपने आठवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आठवां क्वेश्चन अपना, निम्न में से कौन सी स्वर्ण मुद्रा गुप्तकालीन मुद्रा है? ऑप्शन ए कौड़ी, बी ऑप्शन पण, सी ऑप्शन निस्क और डी ऑप्शन दीनार। क्या होगा इसका आंसर? आपको आता होगा जरूर। जिस किसी को आंसर आता है वो कमेंट बॉक्स में बताएं। तो बच्चों इसका आंसर क्या है, मैं आपको इसका आंसर बता देती हूँ। इसका आंसर होगा डी, दीनार। ओके बच्चों, अब अपने नौवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं अपन।
अपना नवा क्वेश्चन है, निम्न में से किसने नालंदा विश्वविद्यालय का भ्रमण में वहाँ अध्ययन किया था? ओके, मैं दोबारा रिपीट कर देती हूँ क्वेश्चन को। निम्न में से किसने नालंदा विश्वविद्यालय का भ्रमण व वहाँ अध्ययन किया था? ऑप्शन होंगे इसके। फर्स्ट ऑप्शन है इसका हैंगसोंग, और सेकंड ऑप्शन है फहान, और सी ऑप्शन है मैगस्थनीज, और डी ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। चलिए मैं आपको इसका आंसर बता देती हूँ। इसका आंसर होगा हैंगसोंग। क्या आंसर होगा इसका? ए, हैंगसोंग। ओके बच्चों, दसवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। दसवां क्वेश्चन है अपना, किसी वस्तु का आवर्धित और आभासी प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए प्रयोग करते हैं। ओके, ऑप्शन है इसमें ए ऑप्शन है अवतल लेंस का, बी ऑप्शन है उत्तल लेंस का, सी ऑप्शन है उत्तल दर्पण का, और डी ऑप्शन है अवतल दर्पण का। साइंस के स्टूडेंट तो इसका आंसर जानते ही होंगे, तो जो कोई भी साइंस का स्टूडेंट है वो अपने क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताए। चलिए, मैं तो मैं तो नहीं हूँ भैया साइंस के स्टूडेंट, इसलिए चलो ये कोई बात नहीं, मैं ही आपको बता देती हूँ। इसका आंसर होगा ए, अवतल लेंस। क्या होगा इसका आंसर? ए, अवतल लेंस। ओके बच्चों, चलते हैं ग्यारहवें क्वेश्चन की ओर। ग्यारहवां क्वेश्चन अपना, बेस्ट लेक किस देश में स्थित है? मतलब बेस्ट लेक ऑप्शन इसमें फर्स्ट भारत, सेकंड है सऊदी अरब, और थर्ड चीन, और फोर्थ है जापान। ओके बच्चों, इसका आंसर होगा, क्या आंसर होगा इसका? सी। ओके, सी ऑप्शन में क्या है? चीन। ओके बच्चों, अब बढ़ते हैं अपने बारहवें क्वेश्चन की ओर। तो अपना बारहवां क्वेश्चन है, ईरान की मुद्रा है। ऑप्शन है इसमें ए रियाल, बी टका, और सी डॉलर, और डी दीनार। किस किस को आता है इसका आंसर? जल्दी बताएं, जल्दी बताएं, कमेंट बॉक्स में जल्दी बताएं। ओके बच्चों, चलिए मैं आपको इसका आंसर बता देती हूँ। ईरान की मुद्रा, ईरान की मुद्रा है ए रियाल। ओके बच्चों, चलिए बढ़ते हैं ते, तेरहवें क्वेश्चन की तरफ। तेरहवें क्वेश्चन है अपना, टोडा जनजाति का निवास स्थान है। क्वेश्चन को ध्यान से सुनो, टोडा जनजाति का निवास स्थान है। तो ऑप्शन है इसमें विंध्याचल की पहाड़ियाँ, ए ऑप्शन, बी ऑप्शन होगा अरावली की पहाड़ियाँ, सी ऑप्शन नीलगिरी की पहाड़ियाँ, डी ऑप्शन मध्य प्रदेश। तो क्या आंसर है इसका कमेंट बॉक्स में बताना जरूर।
चलिए मैं आपको इसका आंसर बता देती हूँ। इसका आंसर होगा सी, नीलगिरी की पहाड़ियाँ। ओके बच्चों, चौदहवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चौदहवां क्वेश्चन अपना, संघ सरकार द्वारा किस कर की वसूली नहीं की जाती? दोबारा बता देती हूँ मैं, संघ सरकार द्वारा किस कर की वसूली नहीं जाती है? तो इसका ऑप्शन है फर्स्ट निगम कर, सेकंड ऑप्शन है कृषि भूमि पर आयकर, सी ऑप्शन है सीमा कर और डी ऑप्शन है आयकर। चलिए बच्चों बताइए कमेंट बॉक्स में। ओके बच्चों, मैं आपको इसका आंसर बताती हूँ। इसका आंसर होगा बी। क्या आंसर होगा इसका? कृषि भूमि पर आयकर। बी, कृषि भूमि पर आयकर। ओके, चलते हैं अपने पंद्रहवें क्वेश्चन की तरफ। पंद्रहवा क्वेश्चन है अपना, भारत में किस प्रकार की अर्थव्यवस्था है? ये तो सबको ही पता होगा। चलिए मैं आपको ऑप्शन बता देती हूँ। फर्स्ट ऑप्शन है पूंजीवादी, बी ऑप्शन समाजवादी, सी ऑप्शन परंपरागत और डी ऑप्शन है मिश्रित। किस किस को आता है इसका आंसर? जल्दी आंसर दे फटाफट फटाफट। ओके, मैं इसको दोबारा रिपीट करती हूँ। भारत में किस प्रकार की अर्थव्यवस्था है? किस प्रकार की है? डी। आंसर क्या है इसका? डी, मिश्रित। ओके, अब सोलहवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सोलहवां क्वेश्चन है अपना, संरचनात्मक बेरोजगारी का कारण है। ऑप्शन कच्चे माल की कमी, बी ऑप्शन अपर्याप्त उत्पादन क्षमता और सी ऑप्शन अवस्फीति की अवस्था और डी ऑप्शन भारी उद्योग अविनी अविनति। ओके बच्चों, किसको आता है इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताओ। चलिए मैं इसका आंसर बता देती हूँ आपको। इसका आंसर होगा बी, अपर्याप्त उत्पादन क्षमता। चलिए सत्रहवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो बच्चों सत्रहवां सत्रहवां क्वेश्चन अपना, निम्न यूरोपीय देशों में से किस एक की सीमा अंटार्कटिक महासागर से लगी हुई है? अटलांटिक, सॉरी मैं आपको दोबारा क्वेश्चन रिपीट कर देती हूँ। सत्रहवां क्वेश्चन होगा अपना, निम्न यूरोपीय देशों में से किस एक की सीमा अटलांटिक महासागर से लगी हुई है? ऑप्शन है इसका पुर्तगाल, बी ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया और सी ऑप्शन है रोमानिया और डी ऑप्शन है फिनलैंड। चलिए आंसर बताइए कमेंट बॉक्स में, जल्दी जल्दी बताइए प्लीज़। तो मैं आपको इसका आंसर बता देती हूँ। इसका आंसर होगा ए, पुर्तगाल। ओके बच्चों, अब अठारहवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं अपन।
तो अपना अठारहवां क्वेश्चन है, छठी व आठवीं पंचवर्षीय योजनाएँ क्रमशः 1980 से पिचासी तक और उन्नीस सौ बानवे से सत्तानवे की अवधि की थी। सातवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि थी। फर्स्ट ऑप्शन होगा उन्नीस सौ सत्तासी से बानवे और बी ऑप्शन होगा उन्नीस सौ छियासी से इक्यानवे और सी ऑप्शन होगा उन्नीस सौ पिचासी से नब्बे और डी ऑप्शन होगा उन्नीस सौ अट्ठासी से चौरानवे। ओके बच्चों, आंसर चलिए मैं इसका आंसर बता देती हूँ आपको। इसका आंसर होगा सी, उन्नीस सौ पिचासी से नब्बे। ओके बच्चों, और उन्नीसवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं अपन। तो अपना उन्नीसवां क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक के मुक्त बाजार प्रचला प्रचालन का क्या तात्पर्य है? दोबारा रिपीट करती हूँ मैं इस क्वेश्चन को। भारतीय रिजर्व बैंक के मुक्त बाजार प्रचालन का क्या तात्पर्य है? ऑप्शन है शेयरों को खरीदना और बेचना, और बी ऑप्शन है विदेशी मुद्रा की नीलामी करना, और सी ऑप्शन है प्रतिभूति का व्यापार, और डी ऑप्शन है सोन, सोने का लेन देन करना। ओके बच्चों, किसको आता है इसका आंसर? चलिए चलिए बताइए जल्दी। ठीक है, जिसको नहीं आता वो देखिए ध्यान से, मैं आपको इसका आंसर बता देती हूँ। इसका आंसर होगा सी। क्या होगा बच्चों? सी आंसर, प्रतिभूति का व्यापार। ओके बच्चों, बीसवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं अपन। चलिए बीसवां क्वेश्चन अपना, किस पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य आर्थिक आत्मनिर्भरता था? ऑप्शन है प्रथम, बी ऑप्शन है द्वितीय, और सी ऑप्शन है तृतीय, और डी ऑप्शन है चतुर्थ। तो इसका आंसर है अपना चतुर्थ। क्या आंसर है इसका? डी, चतुर्थ। ओके बच्चों, आगे बढ़ते हैं अपने इक्कीसवें क्वेश्चन की तरफ। इक्कीसवां क्वेश्चन है अपना, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार किस वर्ष में आरंभ किया गया? ऑप्शन है, ए ऑप्शन है उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में, और बी ऑप्शन है उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन में, और डी ऑप्शन है उन्नीस सौ इकसठ बासठ में, और डी सॉरी सर सॉरी बच्चों, सी ऑप्शन था वो उन्नीस सौ इकसठ बासठ, और डी ऑप्शन है उन्नीस सौ चौहत्तर पचहत्तर में। ओके, इसका आंसर मैं बता देती हूँ आपको। इसका आंसर है ए, उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं बाईसवें क्वेश्चन की तरफ। तो बाईसवां क्वेश्चन है अपना, एपीजे कलाम ट्रॉफी किस सन में शुरू हुई?
ऑप्शन है उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन और बी ऑप्शन है उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन और सी ऑप्शन है उन्नीस सौ इक्यावन बावन और डी ऑप्शन है उन्नीस सौ तिरपन चौवन। ओके, किसको आता है इसका आंसर कमेंट बॉक्स में जल्दी से बताएँ फटाफट, इतना टाइम नहीं है अपने पास, जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी। चलो ठीक है, चल मैं बता देती हूँ इसका आंसर क्या है। इसका आंसर होगा बी, उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन। ओके बच्चों, चलिए आगे बढ़ते हैं अपने तेईसवें क्वेश्चन की तरफ। तो तेईसवां क्वेश्चन है अपना, महालवाड़ी व्यवस्था में किसानों का भूमि पर अधिकार था। क्वेश्चन रिपीट कर देती हूँ मैं, महालवाड़ी व्यवस्था में किसानों का भूमि पर अधिकार था। ऑप्शन है सीमित, बी ऑप्शन है असीमित, सी ऑप्शन है बिल्कुल नहीं और डी ऑप्शन है बराबर। चलिए बताइए बताइए जल्दी बताइए, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर आना चाहिए जल्दी जल्दी। ओके बच्चों, चलिए मैं आपको इसका आंसर बता देती हूँ। इसका आंसर होगा सी, बिल्कुल नहीं। ओके बच्चों, चौबीसवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए चलिए जल्दी चलिए। तो अपना चौबीसवां क्वेश्चन होगा, मानव मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम प्रभावशाली हुआ कब हुआ प्रभावशाली? ऑप्शन है इसका ए ऑप्शन है अट्ठाईस सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे और बी ऑप्शन है अट्ठाईस अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे और सी ऑप्शन है सत्ताईस सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे और डी ऑप्शन है इसका सत्ताईस अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे। क्या बच्चों किसको आता है इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताओ। चलिए इसका आंसर होगा, इसका आंसर होगा फर्स्ट, अट्ठाईस सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे। ओके बच्चों, पच्चीसवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो अपना पच्चीसवां क्वेश्चन है, कार्नवालिस संहिता किस व्यवस्था के सुधार पर आधारित है? ऑप्शन होगा इसमें ए ऑप्शन है शिक्षा व्यवस्था, बी ऑप्शन है व्यवहार व्यवस्था और सी ऑप्शन है न्याय व्यवस्था और डी ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। चलो मैं आपको इसका आंसर बता देती हूँ अब। कार्नवालिस संहिता किस व्यवस्था के सुधार पर आधारित है? तो इसमें होगा सी, क्या होगा? सी ऑप्शन न्याय व्यवस्था। ओके बच्चों, छब्बीसवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं अब। चलिए छब्बीसवां क्वेश्चन है अपना, निम्न में से किस स्थान में हड़प्पा सभ्यता का विशाल स्नानागार प्राप्त हुआ? मैं दोबारा क्वेश्चन रिपीट कर रही हूँ, ध्यान से सुनना। निम्न में से किस स्थान में हड़प्पा सभ्यता का विशाल स्नानागार प्राप्त हुआ है?
ऑप्शन होंगे इसके, ए ऑप्शन मोहनजोदड़ो में, बी ऑप्शन हड़प्पा में, सी ऑप्शन लोथल में, डी ऑप्शन कालीबंगा में। ओके बच्चों, किसको आता है इसका आंसर? जल्दी बताइए कमेंट बॉक्स में। चलिए मैं आपको इसका आंसर बता देती हूँ। तो बच्चों इसका आंसर है ए, मोहनजोदड़ो में। ओके बच्चों, आगे समझ में। चलिए अब सत्ताईसवां क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सत्ताईसवां क्वेश्चन अपना, निम्न में से कौन सी नदी एक्चुअरी एक्चुअरी बनाती है? दोबारा रिपीट कर देती हूँ मैं इसको। निम्न में से कौन सी नदी एक्चुअरी बनाती है? फर्स्ट ऑप्शन है गंगा, बी ऑप्शन है कावेरी, सी ऑप्शन है कृष्णा और डी ऑप्शन है नर्मदा। चलिए बताइए बच्चों। ओके, इसका आंसर मैं आपको बता देती हूँ। इसका आंसर होगा डी, नम्र नर्मदा। ओके बच्चों, चलिए बढ़ते हैं अपने अट्ठाईसवें क्वेश्चन की तरफ। अट्ठाईसवां क्वेश्चन अपना, रिपो दर वह दर है जिस पर, ऑप्शन है भारतीय रिजर्व बैंक राज्य सरकारों को ऋण देता है और बी ऑप्शन है अंतर्राष्ट्रीय सहायता संस्थाएँ भारतीय रिजर्व बैंक को ऋण देती है और सी ऑप्शन है भारतीय रिजर्व बैंक अन्य बैंकों को ऋण देता है और डी ऑप्शन अन्य बैंक भारतीय रिजर्व बैंक को ऋण देते हैं। तो क्या आंसर होगा इसका कमेंट बॉक्स में बताओ जिसको आता है वो। ओके चलो मैं बता देती हूँ आपको इसका आंसर। इसका आंसर होगा सी, भारतीय रिजर्व बैंक अन्य बैंकों को ऋण देता है। ओके बच्चों आगे समझ। चलिए उनतीसवां क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ओके बच्चों, अपना उनतीसवां क्वेश्चन है, राज्यों के किस समूह के साथ नागालैंड की साझी सीमाएं हैं? ऑप्शन है फर्स्ट ऑप्शन अरुणाचल प्रदेश, असम और मेघालय, बी ऑप्शन है अरुणाचल प्रदेश, असम और मणिपुर, सी ऑप्शन है असम, मेघालय और मणिपुर और डी ऑप्शन है अरुणाचल प्रदेश, असम और मिजोरम। क्या आंसर होगा इसका? ओके बच्चों, इसका आंसर होगा बी, अरुणाचल प्रदेश, असम और मणिपुर। ओके आगे समझ में। चलिए बढ़ते हैं अपने लास्ट क्वेश्चन। ओके बच्चों, अपना तीसवा एंड लास्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा मूल अधिकारों में सम्मिलित नहीं है? ओके बच्चों, मैं आपको ऑप्शन दे देती हूँ। फर्स्ट ऑप्शन है संपत्ति का अधिकार, सेकंड ऑप्शन है सभा करने का अधिकार और थर्ड ऑप्शन है संघ गठित करने का अधिकार और फोर्थ ऑप्शन है देश के किसी भाग में जाने और निवास करने का अधिकार। चलिए चलिए जल्दी बताइए इसका आंसर। जिस किसी को भी इसका आंसर आता है कमेंट बॉक्स में जल्दी बताएं। ओके बच्चों, जल्दी कमेंट करें इसका आंसर, जल्दी कमेंट करें। ओके बच्चों, चलिए मैं आपको बता देती हूँ इसका आंसर क्या होगा। इसका आंसर होगा निम्न में से कौन सा मूल अधिकारों में सम्मिलित है? तो कौन सा सम्मिलित नहीं है? तो इसमें है ए ऑप्शन। क्या आंसर है इसका? ए, संपत्ति का अधिकार। ओके बच्चों, चलिए ठीक है, आज के साथ मैं यहीं ख़त्म करती हूँ अपनी क्लास। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें।